नमस्कार, गाजीपुर अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर आपका स्वागत है। माफ़ कीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर मैंने कहा, ये जानबूझकर कहा है, इसकी वजह है यहाँ जो स्थिति दिख रही है, जो तस्वीरें दिख रही हैं, वो कुछ कुछ वैसी ही हैं जो सामान्यतया अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पे होती हैं। अगर आपने अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर नहीं देखा है तो एक बार ghazipur Border आइए और फिर यहाँ की स्थिति देखिए, यहाँ की तस्वीरें देखिए, फिर आपको पता चल जाएगा कि बॉर्डर कैसा होता है, बॉर्डर की तस्वीरें कैसे होती हैं। ये आ, पुलिस की बैरिकेड्स के ऊपर जो फेंस लगा है उसे देखिए। दूसरी तरफ सुरक्षा बल के जवान खड़े हैं। ये वो सड़क है जो दिल्ली से गाजियाबाद आती है। अगर इतना तक भी रहता तो भी आपको बहुत आश्चर्य नहीं होता। अब एक नई तस्वीर भी देखिए जो शायद ही आपने इसके पहले कभी देखी होगी। वो तस्वीर कुछ इस तरह है, इसे गौर से देखिए, ये क्या व्यवस्था है। मोटी मोटी कीलें हैं, ये इसके लिए किया गया है कि इधर से कोई गाड़ी क्रॉस करेगी तो पंक्चर हो जाएगी। 26 जनवरी को जब गणतंत्र दिवस परेड होना था, किसानों ने भी ट्रैक्टर परेड का आह्वान किया था। उस समय ऐसी तैयारी नहीं थी। नतीजा ये हुआ कि यहाँ के किसान लाल किला गए और लाल किला की तस्वीरें आपने देख ली। ये व्यवस्था शायद इसलिए की गई कि किसानों का एक आह्वान ये भी था कि 1 फरवरी को वो संसद की तरफ जाएंगे, मार्च करेंगे। हालांकि किसानों ने अपने उस आह्वान को वापस ले लिया था, लेकिन शायद पुलिस को किसानों पर भरोसा नहीं और इसीलिए ये किलाबंदी की गई है। और इस किलाबंदी का असर ये है कि गाजियाबाद के वैशाली, वसुंधरा और इंदिरापुरम के जो स्थानीय लोग हैं जो दिल्ली में काम करने जाते हैं और आते हैं, उन्हें भारी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। लोगों में आक्रोश है, कुछ लोगों में किसानों के प्रति आक्रोश है तो कुछ में सरकार के प्रति। जिन्हें जिनके मन में किसानों के प्रति आक्रोश है वो ये कहते हैं कि किसानों के आंदोलन के चलते ये सारी दुर्दशा हो रही है। और कुछ लोग ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि किसानों के नाम पर पुलिस और सरकार, पुलिस और प्रशासन परेशान करने की कोशिश की कर रही है और ये परेशानी इसलिए बढ़ाई गई है ताकि स्थानीय लोगों के मन में किसानों के प्रति गुस्सा आए, क्षोभ आए, आक्रोश आए और ghazipur Border पर स्थानीय लोग और किसान आमने सामने हो जाएं। कैमरामैन हरविंदर के साथ प्रभाकर मिश्रा, न्यूज़ 24।